Hello दोस्तों, welcome to Shiv Shankar Chef channel. Shiv Shankar chef channel में आपका स्वागत है। चलिए मैं आपके लिए ये देखिए कितना स्वादिष्ट रेसिपी लेकर आया हूँ जो बहुत ही आसान से घर पे बना सकते हैं। Mutton shami kabab. Mutton shami kabab कैसे बनाएं घर पे बहुत ही कम समय में, चलिए आज हम देखते हैं shiv shankar chef channel के तरफ से रेसिपी। ये देखिए हमने बॉयल मटन लिया हूँ। बॉयल मटन को मैं कीमा कर लेता हूँ। अगर आप चाहें तो मटन कीमा कच्चा भी ला के बना सकते घर पे। और इसको हम अच्छा से कीमा करने के लिए ये देखिए हमने छोटा छोटा से काटने के बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसको अच्छा से और हम ग्राइंड कर लेंगे, मतलब पूरा अच्छा तरीका से कीमा हो जाएगा। और ये देखिए कितना आसान से कीमा हो चुका है। तो आप लोग सबसे पहले मटन को कीमा कर ले। और ये रहा चना दाल, आप लोग को घर पे होता ही होगा, रहता ही होगा किचन में। उसको आप भिगो ले और उसको बॉईल कर ले, एक सीटी हाफ बॉईल करना है, ज़्यादा नहीं। उसका साथ आप देखिए एक मिक्सर में हमने दाल डालने के बाद garlic, ginger, green chilli 1 teaspoon हमने ऐड कर रहा हूँ। और आप लोग इसी हिसाब से क्वांटिटी ले और घर पे बनाए आसान से। हमने थोड़ा सा वाइट सॉल्ट ऐड किया हूँ, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया हूँ, और ये रहा थोड़ा सा हमने जीरा पाउडर ऐड किया हूँ, और ये रहा थोड़ा सा तीखा लाल, वो भी हमने ऐड किया हूँ, और उसका साथ थोड़ा सा कश्मीरी चिली पाउडर भी हम ऐड कर लेते हैं। और ये नमक थोड़ा कमती हो जाएगा इसीलिए हमने दोबारा ऐड किया हूँ। और ये रहा थोड़ा सा आपका गरम मसाला स्वाद अनुसार जो फ्लेवर के लिए आप ऐड कर सकते हैं। और ये रहा कोरिएंडर लीव्स। तो चलिए ये देखिए जितना भी स्पाइसेस हमको इसमें डालना था और साथ में थोड़ा सा कस्तूरी मेथी पत्ता वो डालकर हम इसको अच्छा से ग्राइंड कर लेते हैं। इसको अच्छा से ग्राइंड करने के बाद जो है हम कैसे बनाएंगे एकदम खास्ता और मुलायम, जो अगर मान लीजिए जिनका मुख में दांत भी ना हो वो भी खा सकते हैं, जैसे कि बच्चे, एजेड सभी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो ये हमने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन लिया हूँ और इसमें 1 टीस्पून का जैसा हम घी ऐड करेंगे। अभी आप सोचेंगे ये फ्राई पैन क्यों, क्योंकि हमने जो आपका सामने मटन कीमा किया हूँ उसको अच्छा से बना लेना है। और इसमें हमने ऐड किया हूँ गार्लिक चॉपिंग किया हुआ, जिंजर चॉपिंग किया हुआ, ग्रीन चिली चॉपिंग किया हुआ, हाफ टी स्पून से भी कम थे। और इसको थोड़ा सा हम फ्राई होने देते हैं। फ्राई होने के बाद जो है इसको हमको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा इंडियन स्पाइसेस ऐड करना है, जो मटन आपने जो कीमा किया ना उसको भुनने के लिए। और ये देखिए हम थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर, तीखा लाल, काश्मीरी चिली पाउडर, ये रहा थोड़ा सा अमचूर पाउडर हमने थोड़ा सा ऐड किया हूँ तो, और ये रहा टर्मरिक पाउडर।
तो एक्चुअली ये इंडियन स्पाइसेस के साथ बना के खाने में मज़ा ही कुछ और है। और इसमें हमने थोड़ा सा ये देखिए कस्तूरी मेथी पाउडर ऐड किया हूँ और थोड़ा सा हमने ब्लैक सॉल्ट ऐड किया हूँ। अब इसको हम अच्छा तरीके से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा प्याज और टमाटो का मसाला बनाया हुआ, इसको हम ऐड कर लेंगे। एक्चुअली क्या है, कीमा जो है इंडियन का टाइप को बना लेना है पहले अच्छा तरीका से। तो ये कीमा हम इसमें ऐड कर लेते हैं और इसको अच्छा तरीके से हम पकाएंगे। और एक ज़रूरी बात ये है कि आप लोग सोचते हैं कि ये तो बहुत ही आसान है, हम घर पे बना लेंगे, बहुत ही सटीक है, लेकिन नहीं। ये देखिए सब कुछ डालने के बाद ये मटन का बॉईल किया हुआ स्टॉक जो है, मतलब पानी भी हम क्यों ऐड किए, क्योंकि इसमें जो मसाला जो रहता है ना, जो कच्चा रहता है, अच्छा तरीके से मिक्स हो जाए और पक जाए। जब अच्छा तरीके से बन जाए तो इस पर आप थोड़ा सा कोरिएंडर का अगर फ्लेवर डालते हैं तो उसका खाने का मज़ा कुछ और ही होता है। और ये रहा लास्ट में हम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, क्योंकि उसका खुशबू जो है मटन में बहुत ही अच्छा लेके आता है। तो आप लोग सबसे पहले मटन का मटन का कीमा तो आप बना लिए, तो वीडियो को स्किप मत कीजिए, हाँ, क्योंकि स्किप कीजिएगा तो आगे का प्रोसेस आप पूरा देख नहीं पाएंगे। फिर से वही हमने नॉन स्टिक फ्राई पैन लिया हूँ और उसमें 1 टीस्पून का जैसा घी ऐड किया हूँ। और आपका सामने हमने जो चना दाल ग्राइंड किया था मिक्सर ग्राइंडर में, ऑल आइटम्स डाल के, इंडियन स्पाइसेस वगैरह डाल के, उसको हम इसमें अब अच्छा तरीके से फ्राई करेंगे, भून लेंगे। क्योंकि इसको अच्छा तरीके से इसलिए फ्राई कर लेना है, नहीं तो आपको तेल डीप तेल में फ्राई करके देना है और नहीं तो आपको तंदूर में लगा के देना है, है ना। तो इसलिए अच्छा तरीके से इसको भून लें जो पूरा खस्ता हो जाए। और ये देखिए जब फ्राई अच्छा तरीके से हो जाएगा तो उसका आप थोड़ा सा धनिया पत्ता और भी ऐड कर सकते हैं। फ्राई हो गया, अब हम इसको थोड़ा सा 2 मिक्सर बाउल में अलग अलग से ले लिया और इसको ठंडा होने देता हूँ। जब अच्छा तरीके से ठंडा हो जाता है तो ये देखिए हम इसको क्या करेंगे, जैसे आप रोटी का पेड़ा बनाते हैं ना, वैसे ही आपको ले लेना उसी साइज़ का, और उसका अंदर में ये जो मटन कीमा जो आप किया है उसको स्टॉप कर लेना है, है ना। तो ऐसे बारीक बारीक से एक एक करके स्टॉप कर लेना है। और देखिए सबसे बड़ा बात यह है कि आप लोग ने यूट्यूब पे बहुत अच्छा अच्छा से रेसिपी देखे होंगे, लेकिन एक बार हम जो आपको बना के दिखलाए हैं घर पे बना के ज़रूर खाइए। आपका किचन में, आप होटल्स या रेस्टोरेंट में आना भूल जाइएगा। अभी आप सोचते होंगे क्यों भूल जाएंगे, क्योंकि अगर इतना स्वादिष्ट रेसिपी अगर आपका किचन तक बन के जाए तो खाने में कितना मज़ा आएगा। और इसका शेप देखिए कितना अच्छा दिया हम, जैसे कि एक प्लेट में आप लोग हम लोग जैसे कि 5-6 प्लेट देते हैं और आप घर पे जिस हिसाब से आपका घर में फैमिली मेम्बर है उस हिसाब से आप रेडी करें। फिर से हमने वही नॉन स्टिक फ्राई पैन लिया हूँ और उसमें 1 टीस्पून के जैसा घी ही ऐड किया हूँ। अब इसको ये देखिए, घी ऐड करने के बाद क्या करेंगे, इसमें से हम 50% जो है इसको हम निकाल के रख देंगे। अब ये देखिए कम स्टीम में हम इसको सेक लेंगे। जैसे कि आप आलू टिक्की सेकते हैं ना घर पे, उसी हिसाब से आप क्रिस्पी करके सेक लें, क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में और एक्चुअली ये खस्ता होता है, है ना। तो आप लोग घर पे ज़रूर बनाइए। और Shiv Shankar Chef channel का वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, जितने भी अनसब्सक्राइबर हैं प्लीज़ आप लोग शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Shiv Shankar Chef आपका उम्मीद से आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा रेसिपी लेके आता रहता है। अगर आप लोग को वजह से Shiv Shankar Chef channel को कुछ हेल्प मिले और हमारा तरफ से आपको जो भी हेल्प चाहिए प्लीज़ आप लोग बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप मेरा इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज पे भी जाके आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ से आप लोग हमसे मैसेज के ज़रिए, वीडियो कॉल के ज़रिए, ऑडियो कॉल के ज़रिए ऑनलाइन संपर्क कर सकते हैं। तो ये देखिए गेस्ट के सामने हम जब सर्विंग करते हैं तो एक प्लेट में मिंट का चटनी, मतलब धनिया चटनी का रेसिपी मेरा यूट्यूब चैनल में दिया हुआ है और हम आई बटन में भी दे देंगे, आप लोग वहां से देख सकते हैं। और ये रहा सलाद, ऑनियन, कैरेट्स और कुकुम्बर का सलाद रहा, उसको हम चाट मसाला और थोड़ा सा लेमन का जूस देके गार्निशिंग किया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो आज के लिए thank you.